दीपा वाली के पर्व को लेकर लोगों में कन्फूजन है कि यह पर्व 12 निवेंबर को है या 13 निवेंबर को क्यूंकि दोनों ही दिन आमावस्या रहेगी दिवाली का तिवहर कार्थिक मास की आमावस्या को मनाया जाता है आई जानते हैं कि किस दिन मनाई जाएगे दिवाली कार्तिक अमावस्या तिथी प्रारंभ और अंत का समय सानिय समय के अनुसार तिति के प्रारंब और अंतहुन में कुछ मिनट घट बढ़ रहती है दिवाली किस दिन मनाई जाएगी जोतिश शास्त्र के अनुसार प्रदूश व्यापनी अमावस्या यानि शाम के बाद काल में ही लक्षमी पूजन शास्त्र सम्मत है दिपावली का परवत चुकी अमावस्या के रात में मनाया जाने का महत्त है और अमावस्या तिति की रात 12 नवेंबर को ही व्यापत रहेगी इसलिए 12 नवेंबर को दिवाली बनाना उच्चित रहेगा 13 निवेंबर को दिन में ही अमावस्या तिती समाप्त हो जाएगी इसलिए 13 निवेंबर की सुम वती अमावस्या असनान दान और श्राद के लिए शुब है लक्षमी पूजा का शुब महुर्थ अभिजीत महुर्थ दोपहर 12 बज़े से 12 बचकर 45 मिनट तक विजई महुर्थ दोपहर 2 बचकर 15 मिनट से 3 बज़े तक पूजा काल शाम 6 बचकर 12 मिनट से रातरी 8 बचकर 12 मिनट तक प्रदोश काल शाम को 6 बचकर 1 मिनट से रातरी 8 बचकर 34 मिनट तक वरशब काल शाम 6 बचकर 12 मिनट से रातरी 8 बचकर 12 मिनट तक अमरत काल शाम 5 बचकर 40 मिनट से रातरी 7 बचकर 20 मिनट तक कार्तिक क्रश्र पक्ष्र की आमरस्या की रात को सबसे घनेरी रात माना जाता है कहते हैं कि इस दिन माता लक्ष्मी और कालिका का जन्म हुआ था इसलिए इस दिन दोनों के पूजा का खास महतु है दीपावली की पूजा रात में ही की जाती है इस दिन घर को साफ स्वक्ष्र करके घर के अंदर और बाहर चारो दिशाव में वीपक जलाने से मातलक्षमी प्रसंद होती है